नमस्कार, मैं विवेकानंद और आप देख रहे हैं News4Nation. आज हम bihar vidhan parishad चुनाव का जो रिजल्ट है उस पर हम चर्चा कर रहे हैं। इस कड़ी में हम अब अभी आपको पश्चिम चंपारण सीट की चर्चा करेंगे। पश्चिम चंपारण सीट पर इस बार राजद ने वहां से सौरभ कुमार को उम्मीदवार बनाया था, जनता दल यूनाइटेड ने राजेश राम को और इंडियन नेशनल कांग्रेस ने आफाक अहमद को उम्मीदवार बनाया था। लेकिन वहां से इस बार जेडीयू के जो कैंडिडेट हैं राजेश राम पिछड़ते हुए दिख रहे हैं। न सिर्फ पिछड़ते हुए बल्कि काफ़ी अंतर से तीसरे नंबर पर हैं। जो पहले राउंड या यूं कहें कि प्रथम वरीयता का जो मत काउंट हुआ उसमें ही वे उनकी करारी हार हो गई। पहले नंबर पर आरजेडी के प्रत्याशी सौरभ कुमार रहे, उन्हें करीब करीब इक्कीस सौ तैंतीस मत मिले हैं। कुल मिलाकर के जो वोट पोल हुआ अड़तालीस सौ नौ वोट पोल हुआ, उसमें से इक्कीस सौ तैंतीस मत मिले। हालांकि 50% से उनका जो मत है वो कम है, लेकिन यूं कहें कि निर्णायक बढ़त वो बनाए हुए हैं। दूसरे नंबर पर आफाक अहमद इंडियन नेशनल कांग्रेस के हैं, उनके उनको पंद्रह सौ उनतीस मत मिले, जबकि राजेश राम जेडीयू के जो कैंडिडेट हैं उन्हें 632 मत मिले हैं। इस तरीके से वहां पर यह तो तय हो गया कि जेडीयू कैंडिडेट लड़ाई से बाहर हो गई है। आफाक अहमद ने कड़ी वहां पर टक्कर दी, पंद्रह सौ उनतीस मत उनको मिले हैं। लेकिन सबसे जो बड़ी बात है कि पहली दफे चुनाव लड़ रहे थे, एक कारोबारी हैं, patna में इनका फर्नीचर का कारोबार है सौरभ कुमार का, उन्हें तेजस्वी यादव ने टिकट दिया और वहां से वे मजबूती से लड़े और प्रथम वरीयता में वे इक्कीस सौ तैंतीस मत उनको मिले हैं। तो इस तरीके से वो निर्णायक बढ़त की ओर हैं। हालांकि आधिकारिक तौर पर अभी इसकी घोषणा नहीं हुई है, लेकिन थोड़ी देर के बाद घोषणा हो ही जाएगी। जो कुछ औपचारिकता है उस औपचारिकता को पूरी करने के बाद ऐलान हो जाएगा। लेकिन इतना स्पष्ट है कि इस बार पश्चिम चंपारण सीट जो है वो आरजेडी के झोली में जा रही है। तो यह बड़ी खबर है पश्चिम चंपारण से। हालांकि उसके पड़ोस में पूर्वी चंपारण में भी वहां पर निर्दलीय प्रत्याशी कुछ मतों से आगे हुए हैं, वहां भी द्वितीय वरीयता का जो वोट है वो काउंटिंग हो रहा है। लेकिन जो पड़ोसी जिला पश्चिम चंपारण है वहां की स्थिति करीब करीब स्पष्ट हो गई है, आधिकारिक ऐलान होना बाकी रह गया है। अधिक अपडेट्स के लिए देखते रहिए News4Nation. नमस्कार।